में प्रैक्टिस करने के लिए कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी। खेल राज्य मंत्री sandeep singh ने इसकी घोषणा करते हुए बताया कि हरियाणा ओलंपिक एसोसिएशन के तहत आने वाली खेल एसोसिएशन या फेडरेशन को भी खेल आयोजित करने के लिए कोई फीस नहीं देनी होगी। हालांकि प्राइवेट संस्था को खेल स्टेडियम का इस्तेमाल करने के लिए निर्धारित फीस जरूर देनी पड़ेगी।
स्टेडियम जो हैं वो खिलाड़ियों के लिए होते हैं, खिलाड़ी उसमें खेलते हैं और स्टेडियम बनाए भी खिलाड़ी के लिए जाते हैं। आज खिलाड़ी चाहे वो किसी भी लेवल का हो, स्टेडियम में जाकर अपनी निःशुल्क ट्रेनिंग कर सकता है और ट्रेनिंग करेगा। हमारे कोचिज से, जो हमारे कोचिज के अंडर ट्रेनिंग कर रहे हैं, उनको समय मिल रहा है, खेल रहे हैं। जो हमारे कोच के अंदर नहीं आते उनसे समय लेकर, क्योंकि ज़्यादा खिलाड़ियों का ग्राउंड में आना उतना ही महत्वपूर्ण होता है, उतना ही अच्छा होता है। उसी से स्टेट आगे बढ़ेगा, उसी से कंट्री आगे बढ़ेगा। उनके लिए निःशुल्क है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो अपनी आर्मी की तैयारी, अपनी पुलिस की भर्ती की तैयारी करना चाहता है, वो भी हमारे कोच से समय लेकर अपना ट्रेनिंग कर सकता है, उनको भी निःशुल्क है। अगर कोई संस्था जैसे फेडरेशन, एसोसिएशंस जो HOA Haryana Olympic संघ के अंदर आती हैं, उनका अगर कोई वो स्टेट चैंपियनशिप कराती हैं, चाहे वो नेशनल चैंपियनशिप कराती हैं, उनके लिए भी उनका चाहे वो मैदान है, चाहे वो हॉल है, चाहे वो मैट है, चाहे वो स्टेडियम है, उनको निःशुल्क है, कोई उनको दिक्कत नहीं है। अगर कोई अपनी प्राइवेटली स्टेडियम को किसी शूट के दौरान या किसी दौरान वो अपने नॉर्म्स पूरे करे, हम उसको भी एंटरटेन करेंगे। हमेशा खिलाड़ियों के लिए पहल थी, पहल है और पहल रहेगी और हरियाणा खिलाड़ियों के लिए हमेशा आगे बढ़कर उनको सरकार और हमारी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट खिलाड़ियों के लिए आगे बढ़कर उनको सपोर्ट करेगा। यही मेरा एक संदेश भी लगा लीजिए, एक मेरी रिक्वेस्ट लगा लीजिए कि खिलाड़ी जो हैं वो मान सम्मान देश का होता है। एक ऐसा एक खिलाड़ी होता है जो दूसरी कंट्री में जाकर इंडिया का झंडा लहराता है, या तो फिर वो फौज से होता है या फिर वो खिलाड़ी होता है। हम दोनों को सल्यूट करते हैं।
संवाददाता रवि कालीरमन हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। रवि, एक सराहनीय पहल, एक सराहनीय कदम खिलाड़ियों के प्रदेश के लिए।
बिल्कुल केशव, देखिए sandeep singh ने जिस प्रकार का जो आज बयान दिया है, वाकई में खिलाड़ियों के लिए ये एक खुशी का पल है और जो जितने खिलाड़ी हैं हरियाणा के, उनके लिए एक अच्छी खबर ये जिसको कहा जा सकता है। sandeep singh ने कहा है कि प्रदेश के अब जितने भी खिलाड़ी हैं उनको स्टेडियम में किसी प्रकार का शुल्क नहीं देना पड़ेगा और वो लगातार अपनी प्रैक्टिस जारी रख सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो sandeep singh ने कहा है स्टेडियम खिलाड़ियों के लिए होते हैं, खिलाड़ियों के लिए बनाए जाते हैं। खिलाड़ी किसी भी लेवल का हो स्टेडियम में निःशुल्क ट्रेनिंग अब कर सकता है। ये बड़ी बात जो है sandeep singh ने कही। और इसके अलावा उन्होंने आर्मी और पुलिस की तैयारी करने वाले जो भी बच्चे हैं, जो भी लोग हैं, उनको जो कोचेज हैं उन कर सकते हैं। ये एक बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। और हरियाणा ओलंपिक एसोसिएशन के तहत आने वाले खेल एसोसिएशन या फेडरेशन को भी खेल आयोजित करने के लिए कोई शुल्क नहीं देना पड़ेगा। ये तमाम जो छूट है वो हरियाणा के लिए, लोगों के लिए, हरियाणा के खिलाड़ियों के लिए हरियाणा सरकार ने की है। और साफ करते हुए sandeep singh ने ये भी कहा है, खिलाड़ियों के लिए सरकार की पहल थी, पहल है और पहल रहेगी। फौजी और खिलाड़ी जो होते हैं वो देश में जाकर भारत का झंडा जो है वो बुलंद करते हैं, भारत का जो नाम है वो रोशन करते हैं। तो इनको सदैव हरियाणा सरकार सम्मान देती है और इनको जो है इनके लिए जो भी करना होगा वो हरियाणा सरकार लगातार प्रयासरत है और करती रहेगी। इस प्रकार से आपने देखा होगा कि हरियाणा खेलों का हब बनता जा रहा है, चाहे ओलंपिक की बात करें या फिर कॉमनवेल्थ गेम की बात करें, ज्यादातर पूरे इंडिया में से हरियाणा की हिस्सेदारी अगर नापते हैं तो केशव कहीं ना कहीं 33% से ज्यादा अकेले जो मेडल हैं वो हरियाणा के खिलाड़ी लेके आते हैं। तो इसमें पॉलिसी जो नई नई बनाई जा रही है, जो नई नई व्यवस्था खिलाड़ियों के लिए की जा रही है, वो काबिल तारीफ है और उसी कड़ी में एक नई व्यवस्था हरियाणा सरकार ने की है।
निश्चित तौर पर अगर आसान भाषा में रवि इसे समझना चाहें तो खिलाड़ियों पर सीधा प्रभाव कैसे पड़ रहा है?
बिल्कुल ये केशव, देखिए, अगर कोई खिलाड़ी है, कोई गरीब तबके का जो बच्चा है जो अपनी लालन पोषण नहीं कर सकता था, वो खेलने जाता था, तो सीधी सी बात है कि अगर वो फीस वहां करेगा तो उसकी डाइट रह जाएगी, अगर डाइट पर फोकस करेगा तो उसकी फीस नहीं हो पाती थी। तो उसको कहीं ना कहीं स्टेडियम से या फिर आउटडोर कहीं जाके, खेतों में जाके या फिर गलियों में सड़क पर जाके अपनी प्रैक्टिस करनी पड़ती थी। तो अब वो सीधे हरियाणा से, हरियाणा के जितने भी तमाम जो स्टेडियम है उसकी उनको फीस नहीं देनी होगी, वहां जाके अच्छे माहौल में वो ट्रेनिंग कर सकते हैं। इवन इसके अलावा अगर बात करें तो जो कोचेज हैं हरियाणा के, उनसे मदद ली जा सकती है, उनसे टाइम लेके वो ट्रेनिंग भी ले सकते हैं। तो ये बड़ी जो सौगात है वो हरियाणा के खिलाड़ियों के लिए सीधा जो फायदा है उनको मिलने वाला है इस सौगात का।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम बातचीत और जानकारी के लिए रवि। नजर बनाकर रखिए।